नमस्कार, Hindi Sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। Jrf hindi 2021 की तैयारियों के अंतर्गत हम साहित्य शास्त्र में इससे पहले लगभग अपने पांच जो पाठ हैं वो कर चुके हैं इकाई तीन के अंतर्गत, जिसमें हमने संस्कृत के जो प्रमुख आचार्य हुए हैं उनके बारे में पढ़ लिया था। भरत मुनि से लेकर के पंडित राज जगन्नाथ तक जिन जिन साहित्यकारों ने या जिन जिन आचार्यों ने काव्य लक्षण और काव्य हेतुओं पर बात कही थी वो भी हमने discuss कर लिया था। तो अगर आपने अभी तक वो वाले लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो आप इकाई तीन के नाम से जो हमारी प्लेलिस्ट बनी है उसको एक बार ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि सिस्टमेटिकल तरीके से अगर आप पढ़ना चाह रहे हैं तो आपको कंटिन्यूसली और निरंतरता के साथ पढ़ने की ज़रूरत होती है। तो आज हम इसका जो सिक्स पार्ट है वो लेके आए हैं, जिसमें हम काव्य प्रयोजन के बारे में पढ़ेंगे। तो काव्य प्रयोजन क्या चीज़ होती है ये चीज़ हम सबसे पहले देख लेते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो यहाँ पर देखिए, काव्य प्रयोजन के संदर्भ में कहा गया है कि प्रत्येक कार्य को करने के पीछे उसके कर्ता का कोई ना कोई उद्देश्य अवश्य होता है। तो देखिए, संसार का कोई भी व्यक्ति ऐसा नहीं होगा जो किसी काम को किसी उद्देश्य से न कर रहा हो। कोई आ, किसानी कर रहा है, कोई मजदूरी कर रहा है, वो किस उद्देश्य से कर रहा है? अपनी आजीविका को कमाने के लिए कर रहा है। उसके पीछे उसका कुछ ना कुछ उद्देश्य रहता है। जैसे हम यूजीसी नेट की तैयारियां कर रहे हैं, हम पढ़ रहे हैं, हम क्यों पढ़ रहे हैं? ताकि हमारा भविष्य क्या हो, उज्जवल हो। तो यही चीज़ काव्य के काव्य में भी होती है कि आप जो काव्य रचते हैं वो क्यों रचते हैं, उसके पीछे आपका मोटिव क्या है। तो काव्य प्रयोजन का मतलब क्या है? वही चीज़ है कि आप किसी भी काम को या कविता को कर रहे हैं तो उसके पीछे आपका उद्देश्य है क्या है। आप तो पैसा कमाना चाह रहे हैं, आपको उससे अच्छा फील होता है, सुख मिलता है, शांति मिलती है, आनंद मिलती मिलता है। तो इस तरीके से आपको अलग अलग तरीके से काव्य के प्रयोजन माने हैं अलग अलग विद्वानों ने। तो यहाँ पर सिंपली ये था कि प्रयोजन होता क्या है। तो जैसे आप सीरियल्स वगैरह में भी देखते हो, वहाँ पर शुद्ध हिंदी का प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो वहाँ पर क्या बोलते हैं कि जैसे महाभारत रामायण में आप देखते हैं कि आपके यहाँ ने आपके यहाँ आने का प्रयोजन क्या है, तो आप यहाँ पर क्यों आए हैं, मतलब उद्देश्य क्या है आप, है ना। तो सिंपल सा वही चीज़ है कि प्रत्येक कार्य को करने के पीछे उसके कर्ता का कोई ना कोई उद्देश्य अवश्य होता है और काव्य की सर्जना के पीछे भी उसके सर्जक का कोई ना कोई उद्देश्य अवश्य होता है। यही उद्देश्य काव्य प्रयोजन कहलाता है, ठीक है। और इसी प्रयोजन से प्रेरित होकर वह काव्य लिखता है। तो ये चीज़ें देखिए कि हर एक व्यक्ति का कुछ ना कुछ उद्देश्य होता है और उसी उद्देश्य को हम प्रयोजन का नाम देते हैं। और इसी प्रयोजन से क्या होता है, जो आपका सर्जक है वो प्रेरित होता है और काव्य रचना रचता है, ठीक है। तो देखिए, काव्य प्रयोजन का तात्पर्य क्या हुआ? काव्य रचना का उद्देश्य या फिर काव्य रचना के अनंतर प्राप्त होने वाले लाभ। तो ये है आपका काव्य का प्रयोजन। तो आपसे कोई भी व्यक्ति इस तरीके से पूछे कि काव्य प्रयोजन क्या होता है तो आप सिंपली इस तरीके से बता सकते हैं, ठीक है। तो ये तो हो गया काव्य प्रयोजन की बात कि काव्य प्रयोजन होता क्या है। तो अलग अलग विद्वानों ने आपके भरत मुनि से लेकर के पंडित राज जगन्नाथ ने तक ने क्या किया है, सबने काव्य प्रयोजन के बारे में कुछ एक चीज़ें कही हैं। चाहे आपके ये संस्कृत के आचार्य हुए हैं भरत मुनि से पंडित राज जगन्नाथ तक, लेकिन इसके अलावा जो हिंदी के आपके आचार्य हुए हैं रीतिकालीन से लेकर के आधुनिक कालीन आचार्यों तक, या विद्वानों तक, कवियों तक आप कुछ भी बोल सकते हैं, उन्होंने भी आपके काव्य प्रयोजन के ऊपर बहुत सारी चीज़ें कही हैं और पाश्चात्य चिंतक क्या मानते हैं ये हम विस्तार से अब देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि संस्कृत के जो आचार्य हुए हैं उनके अनुसार काव्य हेतु सॉरी काव्य प्रयोजन क्या है, कि काव्य की रचना एक रचनाकार या साहित्यकार क्यों करता है। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले जो आचार्य भरत मुनि हुए हैं, इनका समय भी सबसे पहले था और सबसे पहले हम इनको ही पढ़ते हैं। तो यहाँ पर पहले भी हमने बात कर ली थी कि जो आचार्य भरत मुनि हुए हैं उन्होंने काव्य को क्या माना है, नाटक माना है या नाट्य रूप में उन्होंने उसको व्याख्यायित किया और उन्होंने काव्य के लक्षण के बारे में कुछ चीज़ें नहीं कही थी और ना ही ये क्या कहते हैं आपका कि ये लक्षण क्या है, ठीक है। लेकिन उसके बावजूद भी हम भरत मुनि को छोड़ नहीं सकते क्योंकि इन्होंने कुछ ना कुछ चीज़ें ज़रूर कही हैं और इसका इनका जो नाट्य दर्पण है या नाट्यशास्त्र है, देखिए इनकी जो रचना, ठीक है, नाट्यशास्त्र है ना, तो इसमें ये क्या बात मानते हैं, देखिए नाट्यशास्त्र में इन्होंने प्रयोजन बताए हैं, जो प्रयोजन बताए हैं वो नाटक के संदर्भ में है। तो देखिए इनके संदर्भ में कौन सी महत्वपूर्ण चीज़ है कि भरत मुनि के समय तक जो है नाट्य और काव्य में कोई अंतर नहीं माना जाता था, ठीक है। उनके द्वारा जो प्रयोजन थे वो कैसे थे, वो नाटक के संदर्भ में हैं, लेकिन इन्हें हम काव्य के संदर्भ में ले सकते हैं या लिया जा सकता है। क्यों? क्योंकि वो भी तो साहित्य के अंतर्गत ही आता है ना, ठीक है। तो इसलिए क्या कहते हैं, देखिए इनकी जो परिभाषा है वो क्या कहते हैं, ये लिखते हैं कि दुखर्ता नाम श्रमर्ता नाम, ठीक है, शोकार्ता नाम तपस्वी नाम विश्राम जननम लोके नाट्यमेतद भविष्यति ही। अर्थात वह नाट्यशास्त्र दुखों से, श्रम से, शोक से पीड़ित तपस्वियों अर्थात लोगों को संसार में सुख प्रदान करने वाला होगा। तो सिंपली इन्होंने क्या माना है कि जो आपका काव्य प्रयोजन होता है वो सुख को प्रदान करने वाला होता है। किसकी चीज से? दुख से, श्रम से, शोक से जो पीड़ित और त्रस्त लोग हैं उनको क्या है आपका नाटक या आपका जो साहित्य है या आपका जो काव्य है वो उनको सुख प्रदान करेगा, ठीक है। तो ये कौन मानते हैं? ये मानते हैं आचार्य भरत मुनि। तो ये आपने याद रखना है, भरत मुनि की जो प्रसिद्ध रचना कौन थी? नाट्यशास्त्र थी। ये तो बच्चा बच्चा भी जानता होगा। इसके अंदर कौन कौन सी चीज़ें प्रमुख थी वो हमने पहले ही लेक्चर में अच्छे से discuss कर ली थी पार्ट वन में। तो देखिए आगे जो है इन्होंने जो स्पेसिफाई भी किया है कि ये चीज़ें आपके काव्य प्रयोजन में हो सकती हैं। तो देखिए धर्म इन्होंने माना, यश माना, आयुष माना, हित माना, आपकी बुद्धि वृद्धि, लोकोपदेश, ये भी इसका एक उद्देश्य होता है आपके काव्य रचना रचना करने का, ठीक है। दक्षता होनी चाहिए उसमें, चरम विश्रांति की प्राप्ति, तो मतलब सुख, आनंद, ये चीज़ें आ रही है ना, यश, धर्म, है ना। तो ये क्या माना जाता है? काव्य का प्रयोजन माना जाता है अकॉर्डिंग टू भरत मुनि। तो आगे और विद्वान देखिए और वो क्या कहते हैं ये भी हम देख लेते हैं। आगे इसके बाद जो दूसरा महत्वपूर्ण नाम आता है देखिए वो भामा का आता है। तो भामा बहुत ही महत्वपूर्ण नाम है, है ना, भरत मुनि के तुरंत बाद इनका जिक्र हम करते हैं। तो देखिए भामा ने काव्य प्रयोजन का वर्णन कितने आधारों पर किया है। इन्होंने मेनली जो इनकी रचना है देखिए काव्य अलंकार, तो इसमें इन्होंने काव्य प्रयोजनों पर विचार प्रस्तुत किए हैं और काव्य का जिन्होंने जो वर्णन है वो दो आधारों पर किया है। तो देखिए कौन कौन से दो आधार हैं इनके। एक तो है आपका कवि और पाठक को आधार मानकर, ठीक है, पहला। दूसरा है यहाँ पर केवल कवि को आधार मानकर। तो देखिए यहाँ पर प्रश्न इस तरीके से पूछा जा सकता है कि भामह ने काव्य का जो प्रयोजन है वो कितने आधारों पर किया है। तो मेनली इन्होंने दो आधारों पर किया है। और दूसरी चीज़ आपको ये भी हो सकता है, जैसे आप गोविंद पांडे एंड सरस्वती पांडे वाली अगर आपके पास पुस्तक होगी तो वहाँ पर सिंपल सा एक तरफ आपको इनके नाम दिए गए हैं, दूसरी तरफ एक एक शब्दों में इनको ये बताया गया है कि इन्होंने किस चीज़ को क्या माना है, काव्य का प्रयोजन माना है। जैसे किसी ने धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष इस तरीके से ही दिया होगा, या जो चतुर्वर्ग जिसको कहा जाते हैं फल, ठीक है, तो इस तरीके से दिया होगा। लेकिन यहाँ पर हम कंप्लीट थोड़ा सा इसको और आपको इलेबोरेट करके बता रहे हैं कि इन्होंने दो आधारों पर काव्यों को इन्होंने क्या माना था, काव्य प्रयोजन माना है। पहला बोलते हैं ये कवि और पाठक को आधार मानकर, दूसरा केवल कवि को आधार मानकर। तो यहाँ पर देखिए कवि और पाठक को आधार मानकर उन्होंने काव्य रचना का प्रयोजन क्या बताया है। तो देखिए कवि और पाठक जो इनका पहला है, पहला आधार, उनको आधार मानकर ये लिखते हैं धर्मार्थ काम मोक्षेषु वैचक्षणम कलासु च करोति प्रीतिम कीर्ति च साधु काव्य निबंधम। मतलब उन्होंने, उनके कहने का मतलब क्या है कि धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष की प्राप्ति काव्य का प्रयोजन माना है। और इसके साथ ही साथ इन्होंने क्या किया है, कलाओं में विलक्षणता, कीर्ति और प्रीति भी उनके अनुसार काव्य प्रयोजन हैं। तो देखिए एक तो आपने ये चीज़ें याद रखनी है, धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष, तो इसको कहते हैं हम चतुर्वर्ग फल प्राप्ति, ठीक है, जो आपके चतुर का मतलब है चार चीज़ें हैं इसमें, ठीक है, धर्म, अर्थ और काम, मोक्ष। ये इसकी प्राप्ति के लिए क्या होता है, आप एक जो साहित्यकार है या एक जो काव्यकार है या सर्जक है वो इसकी रचना करता है, है ना। तो ये इसका प्रमुख उद्देश्य या प्रयोजन माना जाता है। और इसके साथ ही साथ ये क्या कहते हैं आगे देखिए कि आपका जो कलाओं में विलक्षणता, कीर्ति, यश मतलब जो भी चीज़ है, है ना, और आपकी प्रीति, प्रेम, स्नेह, है ना, उसके अनुसार ही आपका काव्य प्रयोजन होता है, ठीक है। तो लेकिन जो कवि की दृष्टि है, देखिए कवि की दृष्टि जो दूसरा है, केवल कवि को आधार मानकर, जो उसका दूसरा वाला पार्ट है, उन्होंने जो काव्य का प्रयोजन है वो कवि के नाम को अमर रखना बताया है। तो मतलब क्या है कि कब जब कोई आपका साहित्यकार रचना करता है तो उस रचना को रचने के बाद वो एक तरीके से क्या हो जाता है, अमर हो जाता है। एक चीज़ उस बार, एक चीज़ अगर उसने एक बार लिख दी तो उसके बाद उसको युग युगांतर तक आप देखते हैं कि बहुत सारी कहानियाँ, उपन्यास आप पढ़ते हैं जो बहुत पहले लिख दिए हैं, लेकिन आज भी उतने ही वो प्रासंगिक हैं। एक तरीके से आज भी हमारे सामने मुंशी प्रेमचंद जिंदा है, कबीर जिंदा है, ऐसा हमें प्रतीत होता है। तो दूसरा जो कवि को आधार मानकर इन्होंने माना है, तो वो ये मानते हैं कि काव्य का जो प्रयोजन क्या है, कवि के नाम को अमर रखना है, है ना, जो आपका केवल कवि को आधार मानकर ये मानते हैं। जो कवि काव्य की सर्जना है उसके करने का जो नाम तथा अपनी कीर्ति जगत में अमर रखता है वो, ठीक है।
समझ में आ रही है बात कि क्या मतलब है इसका, कि उसको अमरत्व प्रदान करती है आपकी काव्यकृति। तो ये भी इसका एक उद्देश्य हो जाता है। किसके अनुसार है ये? भामह के अनुसार, है ना। तो आई होप आप लोगों को समझ आ गया होगा इतना तक। आगे हम देख लेते हैं इसके बाद जो अन्य हुए हैं, देखिए संस्कृत के आचार्य, तो दंडी इसमें अगला नाम आता है। तो दंडी ने जो संसारिक दृष्टि अधिक रखते हुए क्या कहा है कि आपका जो लोक व्युत्पत्ति है उसको इन्होंने काव्य का प्रयोजन माना है। तो देखिए जो आपका लोक व्युत्पत्ति से हम क्या समझते हैं, तो एक चीज़ तो यही है कि इन्होंने भी यश को ही माना है कि उसके लिए ही आपका जो साहित्य है उसकी रचना होती है, है ना। लेकिन इन्होंने कोई काव्य प्रयोजनों का स्पष्ट उल्लेख नहीं किया है, है ना। तो इन्होंने जो वाणी है देखिए उसके लिए उन्होंने क्या दिया है, प्रयोजन दिए हैं, है ना। काव्य के लिए नहीं बल्कि वाणी के लिए उन्होंने प्रयोजन दिए। उनके ही काव्य के जो प्रयोजन के रूप में देखा जा सकता है जो वाणी के लिए उन्होंने बात कही है। तो उसका विवेचन करते हुए दंडी ने क्या किया है, आपके जो शब्द है उसको तीन लोकों का ज्ञान प्रकाश देने वाला, कवि और राजा के यश का स्थायित्व जो प्रदान करने वाला बताया है, है ना। तो ये चीज़ कौन मानते हैं, ये दंडी मानते हैं, है ना। तो इसलिए क्या कहा है कि इन्होंने सांसारिक दृष्टि इनकी अधिक रही है, है ना, जिसमें इन्होंने दार्शनिक पक्ष का विवेचन कम किया है। तो यहाँ पर लोक व्युत्पत्ति से मतलब है जो हम व्युत्पत्ति पीछे पढ़ रहे थे काव्य हेतुओं में, ठीक है, कि किसी चीज़ के बारे में समझना, उसका उचित अनुचित क्या है, तो ये चीज़ को समझने के लिए हम क्या करते हैं, दंडी के अनुसार हम इसकी रचना करते हैं काव्य की, ठीक है। तो ये इन्होंने काव्य प्रयोजन माना एक तरीके से ज्ञान, है ना, समझ में आ रही है। आगे देखिए वामनकृत काव्य प्रयोजन। तो वामन के अनुसार काव्य का प्रयोजन क्या होता है, देखिए कर्ता की दृष्टि से इन्होंने काव्य के दो प्रयोजन बताए हैं। कर्ता मतलब जो कवि है, जो सर्जक है, उसके दृष्टि से अगर हम देखें तो काव्य के दो प्रयोजन हैं। पहला क्या है, देखिए दृष्ट प्रयोजन और अदृष्ट प्रयोजन, दोनों हैं, है ना। एक दृष्ट है, दूसरा अदृष्ट है। तो देखिए दृष्ट प्रयोजन में क्या है, आनंद या प्रीति की उपलब्धि आती है, ठीक है। तो ये कौन मानते हैं, वामन। तो पहली चीज है दृष्ट और दूसरी है अदृष्ट। दृष्ट में है आनंद, प्रीति की उपलब्धि, ठीक है। तो ये चीज आपने याद रखना है कि पहला उद्देश्य या प्रयोजन क्या मानते हैं ये, आनंद को या प्रीति को। और जो अदृष्ट काव्य है, देखिए अदृष्ट है, उसमें क्या होता है, कीर्ति अथवा यश की प्राप्ति होती है। तो इनकी जो आगे पंक्ति है देखिए, कीर्ति प्रीति हेतुत्वात्, है ना। तो ये आपने याद रखना है, ये किसने कहा है, ये वामन ने कहा है। तो ये कि ये दो चीजें मानते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण है। कौन कौन सी, आपका एक तो कीर्ति हो गया, दूसरा आपका प्रीति हो गया, आनंद हो गया और यश हो गया। तो दो चीजें मानते हैं। तो देखिए प्रश्न इस तरीके से पूछा जाता है कि वामन ने किसको आपका काव्य प्रयोजन माना है, है ना। तो वो है आपका यश और आनंद, या फिर प्रीति और कीर्ति। इस तरीके से प्रश्न पूछा जा सकता है कि प्रीति और कीर्ति को किसने काव्य का प्रयोजन माना है, तो वो वामन ने कहा है, ठीक है।
तो ये भी आपने याद रखना है। आगे अब हम देख लेते हैं अन्य जो विद्वान हैं वो क्या कहते हैं। इसमें देखिए रुद्रट, तो रुद्रट नाम बहुत महत्वपूर्ण है आपका काव्य प्रयोजन में। क्यों? क्योंकि रुद्रट ने जो काव्य प्रयोजन पर अपेक्षाकृत अधिक विस्तार से वर्णन किया है अपने से पूर्व के आचार्यों की अपेक्षा, ठीक है। तो इस पर इन्होंने क्या किया है, थोड़ा सा अधिक विस्तृत रूप से वर्णन इसका किया है काव्य प्रयोजनों का। वो क्या कहते हैं, यश को काव्य का प्रयोजन बताते हुए लिखते हैं। तो देखिए मैक्सिमम यश को ही इन्होंने बीच में रखा हुआ है सबके सब कवियों ने कि यश की प्राप्ति के लिए ही काव्य प्रयोजन सॉरी काव्य रचना रची जाती है, वही उसका प्रयोजन है, ठीक है। यहाँ पर इनकी जो परिभाषा है देखिए, ज्वल ध्वजल वाक् वाक् प्रसरः सरसम कुर्वन महाकवि काव्यम। आगे देखिए स्फुटम कल्प कल्पनमल्यम प्रतनोति यश परसमापी। तो इसमें देखिए इनके कहने का मतलब क्या है कि अलंकारों के कारण देदीप्यमान और दोषों के न होने के कारण निर्मल रचना का निर्माता महाकवि सरस काव्य की रचना करता हुआ अपने तथा नायक के प्रत्यक्ष युगों युगों तक रहने वाले यश का विस्तार करता है। तो ये चीज कौन मानते हैं, ये मानते हैं आचार्य रुद्रट, ठीक है। तो रुद्रट के अनुसार ये इनके काव्य का प्रयोजन माना जाता है, ठीक है, कि यश की प्राप्ति के लिए ही जो है काव्य का रचना की जाती है। तो ये रुद्रट की परिभाषा थी। इसके बाद आगे अब हम देख लेते हैं, देखिए जो कुंतक हुए हैं, तो कुंतक जिनकी प्रसिद्ध रचना का नाम क्या है, वक्रोक्ति जीवितम, ठीक है, और वक्रोक्ति संप्रदाय के ये प्रवर्तक भी माने जाते हैं। इन्होंने क्या माना है काव्य का प्रयोजन, देखिए कुंतक ने लीक से हटकर विवेचन किया, मतलब जो लोग और कह रहे थे उस चीज से उन्होंने थोड़ा सा हटके विवेचन किया। परमानंद की प्राप्ति ये इनकी उपलब्धि मानी जाती है कि परमानंद की प्राप्ति के लिए ही इन्होंने क्या माना है कि आपका साहित्य जो रचा जाता है, आपका काव्य जो रचा जाता है, ये मानते हैं आचार्य कुंतक। आगे देखिए ये क्या कहते हैं, ये कहते हैं कि धर्मादि साधनोपाय सुकुमार सुकुमार का मोदितः काव्यबधो अभिजातानाम हृदयाह्लादकारकः, मतलब हृदय को आह्लादित करता है, आनंदित करता है, तो इसीलिए इसको क्या कहा है कि परमानंदित करता है। तो देखिए ये क्या कहते हैं, काव्य उच्च कुल में उत्पन्न व्यक्तियों के हृदय में आह्लाद उत्पन्न करने वाला और कोमल तथा मृदु शैली में लिखा हुआ धर्मादि सिद्धि का मार्ग है। तो देखिए इसको विस्तृत हमें व्यापक रूप से ही लेना है। उच्च कुल से ये मतलब नहीं है कि जो आपका धन धान्य से उच्च हो, मतलब कहने का अभिप्राय ये है इनका कि जो आपका ज्ञानी हो, है ना, कि काव्य उच्च कुल में उत्पन्न व्यक्तियों के हृदय में आह्लाद उत्पन्न करने वाला और कोमल और मृदु शैली में लिखा हुआ धर्मादि सिद्धि का मार्ग है। तो इसलिए कहा है कि इन्होंने और कवियों से थोड़ा सा हटके परिभाषा इन्होंने देने की कोशिश की है, किसकी, काव्य प्रयोजन के संबंध में। तो इसीलिए कहा जाता है कि इन्होंने जो परमानंद की प्राप्ति ही माना है आपका काव्य प्रयोजन होता है। आगे देखिए ये क्या लिखते हैं, चतुर्वर्ग फला स्वामप्य मप्यतिक्रम्य तद्युदामः। ठीक है, तो इनके कहने का मतलब क्या है, देखिए इसमें यहाँ पर सिंपली हम देख लेते हैं, संस्कृत वाला आप पढ़ते रहिएगा, मेरी संस्कृत उतनी ज़्यादा मजबूत नहीं है। देखिए, काव्यामृत का रस उस काव्य को समझने वालों के अंतःकरण में चतुर्वर्ग के आस्वाद से भी बढ़कर है। तो देखिए कहने का मतलब क्या है इनका कि जो काव्य अमृत है उसका रस क्या है, उस काव्य को समझने वाले के वालों के अंतःकरण में क्या है, चतुर्वर्ग के जो आस्वाद से भी बढ़कर है। तो देखिए सभी विद्वान पहले क्या कर रहे थे बात चतुर्वर्ग की, ठीक है, धर्म अर्थ काम मोक्ष, इसकी बात कर रहे थे, लेकिन ये क्या कह रहे हैं ये कि आपका जो काव्य है वो इससे भी ज्यादा बढ़कर है। ठीक है, तो इसीलिए यहां पर ये हमने रख दिया था कि ये परमानंद की प्राप्ति की बात करते हैं कि वो इसका मुख्य उद्देश्य है। ठीक है, इस चीज को आपने समझना है। यहां से प्रश्न इस तरीके से बन सकता है कि परमानंद की प्राप्ति है ना, किस विद्वान ने माना है कि ये काव्य का प्रयोजन है, तो ये हट के बात कही है आचार्य कुंतक ने, इसको आपने याद रख लेना है। अब ये देखिए जो इसके बाद कुम कुंतक के बाद कौन आए हैं, मम्मट। तो मम्मट ने काव्य का प्रयोजन किसको माना है, देखिए सबसे विस्तृत और स्पष्ट माना जाता है आचार्य जो मम्मट हुए हैं कि इन्होंने दिया है, लेकिन ये मौलिक नहीं है, पर संग्रहण की दृष्टि से इसको महत्वपूर्ण माना जाता है। किसका, आचार्य मम्मट का जो काव्य प्रयोजन के संबंध में मत है। ठीक है, तो देखिए मम्मट क्या कहते हैं, इन्होंने आपका जो काव्य प्रयोजन माना है, देखिए ये कहते हैं काव्य यशो, एक मिनट देखिए यहां पर ये क्या कहते हैं, काव्य यश से अर्थकृत है व्यवहार विदे शिवेत्र क्षत्य है सद्य परिनिवृत्त है कांता समित उपदेश युजे। तो इनके कहने का मतलब क्या है कि जो आपका जो काव्य है वो किसके आधार पर लिखा जाता है। ठीक है, तो मम्मट के सामने देखिए भरत मुनि से लेकर के जो कुंतक तक की पूरी परंपरा थी, है ना, तो उन्होंने क्या किया, जो भी आचार्य उससे पहले हुए हैं उन सब चीज़ों को उन्होंने आत्मसात किया और फिर जो है अपनी उन्होंने एक परिभाषा देने की बात कही है। तो इस परिभाषा में देखिए इन्होंने कितनी चीज़ें समाहित की हैं, एक तरीके से छह प्रकार के इन्होंने प्रयोजन बताने की कोशिश की है आचार्य मम्मट ने। ठीक है, तो ये छह प्रकार के कौन कौन से देखिए, यश की प्राप्ति, यहाँ लिखा है ना यश से अर्थकृत्य धन की प्राप्ति, मतलब अर्थकृत्य का मतलब है धन की प्राप्ति होती है, व्यवहार विदे या व्यवहारिक ज्ञान की उपलब्धि, जो व्युत्पत्ति की हम बात कर रहे थे, ठीक है, वो भी इसका प्रयोजन माना जाता है। अशिव की क्षति, मतलब जो अशिव का मतलब अनिष्ट हो, अच्छा ना हो, उसकी क्षति की बात करते हैं ये। अलौकिक आनंद की प्राप्ति और पत्नी के समान उपदेश, पत्नी के समान उपदेश मतलब जो मधुर संदेश हो या सही चीज जो हो, ठीक है, कांता समित उपदेश जिसको माना जाता है, कांता का मतलब होता है पत्नी। ठीक है, तो ये जो चीज़ है देखिए ये मानी है मम्मट ने, तो इसलिए सबसे इसको मौलिक क्या कहते हैं, विस्तृत और स्पष्ट तो कहते हैं, लेकिन इसमें मौलिकता थोड़ी सी देखने को कम मिलती है और संग्रहण की दृष्टि से ये महत्वपूर्ण माना जाता है इस रचना को। ठीक है, तो ये चीज़ आपने इसकी याद रख लेना है कि आ, सबसे जो विस्तृत और स्पष्ट मानी जाती है वो मम्मट की ही आपकी परिभाषा मानी जाती है काव्य प्रयोजन के संदर्भ में। तो ये थी प्रमुख जो विद्वान आपके हुए हैं, संस्कृत के आचार्य हुए हैं, उन्होंने क्या कहा काव्य प्रयोजन के संदर्भ में। इसके अलावा देखिए सबने लगभग कीर्ति और प्रीति को ही माना है, यश जिसको हम कहते हैं उसको इन्होंने काव्य का प्रयोजन माना है मैक्सिमम विद्वानों ने। आपके पास अगर बुक होगी सरस्वती पांडे गोविंद पांडे की तो आप उससे देख सकते हैं कि किसने किसको माना है। यहाँ पर हमने थोड़ी सी जो महत्वपूर्ण थे वो आपके बीच में रख दिए हैं। अलग अलग विद्वानों ने, जैसे आनंदवर्धन हो गया आपका, ठीक है, अभिनव गुप्त हो गया, उन्होंने भी कुछ ना कुछ चीज़ें ज़रूर कही हैं इसके संदर्भ संदर्भ में, तो एक बार आप उनको भी देख लीजिएगा। तो चलिए अब हम देख लेते हैं कि जो आपके हिंदी के विद्वान हुए हैं वो क्या कहते हैं कि आपका जो काव्य प्रयोजन है वो क्या होता है। ठीक है, तो सबसे पहले कुलपति मिश्र हैं। देखिए कुलपति मिश्र के बारे में जब हम रीतिकाल में पढ़ रहे थे तो हमने वहाँ पर पहले ही बात कर ली थी कि जो आपके रीतिकालीन पहले के जो कवि हैं जिन्होंने लक्षण ग्रंथों की रचना की थी, उन्होंने किसके ऊपर कही बात, काव्य के ऊपर बात कही है। और बहुत सारे जो रीतिकालीन कवि हैं उन्होंने संस्कृत के आचार्यों का अनुसरण किया हुआ है। तो कुलपति मिश्र ने देखिए मम्मट का अनुसरण करने पर क्या किया है, छह प्रकार का इन्होंने काव्य प्रयोजन माने हैं। ठीक है, तो जो मम्मट ने चीज़ें बताई वही चीज़ें किसने रखी थी आगे, कुलपति मिश्र ने भी रखी, क्योंकि मम्मट से ही सब लोगों ने आगे क्या किया, आ, उनसे प्रेरणा लेकर ही अपने मत उन्होंने आगे के विद्वानों ने प्रस्तुत किए हैं। तो कुलपति मिश्र ने मम्मट का अनुसरण किया, छह प्रयोजन माने हैं। तो देखिए इनकी जो पंक्ति है, जस संपत्ति आनंद अति दुखंडारे खोई, होत कवित में चतुराई जगत गाम में बस होई। तो ये किसकी है, ये कुलपति मिश्र की पंक्तियां हैं। किसके संदर्भ में, काव्य प्रयोजन के संदर्भ में। इतना आपने याद रख लेना है। आगे है देखिए जो देव कवि हुए हैं, ठीक है, रीतिकालीन कवि हैं, देव ने यश को ही काव्य का प्रयोजन मानकर भामा का जो कथन था, भामा का जो कथन था देखिए उसकी ही उन्होंने पुष्टि की हुई है। किसने, आचार्य देव ने। ठीक है, हालांकि आचार्य की श्रेणी में इनको नहीं लिया जाता है, ठीक है, लेकिन फिर भी इनको आप कह सकते हैं कि इन्होंने काव्य के ऊपर कुछ ना कुछ चीज़ें जरूर कही हैं, काव्य भाषा के ऊपर भी इन्होंने कहा है। ठीक है, देव ने यश को ही काव्य का प्रयोजन मानकर भामा के कथन की पुष्टि की है। तो भामा के कथन की पुष्टि इन्होंने देखी कैसे की थी, जैसे ऊंच नीच अरु कर्म बस चलो जात संसार, रहत भव्य भागवंत जस नव्य काव्य सुखसार। तो ये इन्होंने कहा था। ठीक है, तो इसको भी आपने हो, हो सके तो याद कर लेना, बस इतना ज़्यादा महत्वपूर्ण ये नहीं है जो आपके रीतिकालीन कवि हैं काव्य प्रयोजन के संदर्भ में, लेकिन आपके जो आधुनिक कालीन कवि आएंगे या साहित्यकार आएंगे, जो विद्वान आएंगे, उनकी परिभाषाएं हो सकता है पूछी जाएं, वो ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो देखिए तुलसीदास ने काव्य के प्रयोजन को क्या माना है, स्वांत सुखाय माना है। तो ये तो बहुत बार पूछा भी जाता है कि स्वांत सुखाय तुलसी रघुनाथ गाथा, है ना। तो ये तुलसीदास मानते हैं कि स्वांत सुखाय से अर्थ है उनका आत्म सुख से ही, मतलब आत्म सुख के लिए ही जो है काव्य रचना रची जाती है, ये मानते हैं अच्छा आपके तुलसीदास जी, जो आपके रीतिकालीन सॉरी भक्तिकालीन कवि हुए हैं। ठीक है, तो ये था आपके जो भक्ति और रीतिकालीन कवि क्या मानते थे, है ना, काव्य का प्रयोजन। अब हम आधुनिक कालीन जो कवि हैं वो क्या समझते हैं काव्य प्रयोजन, वो देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए आधुनिक विद्वान आनंद और लोकमंगल दोनों को ही काव्य का प्रयोजन स्वीकार करते हैं। तो देखिए दो चीज़ों को ये मानते हैं, आनंद और लोकमंगल। तो यहाँ पर देखिए डॉक्टर नगेंद्र क्या कहते हैं, काव्य के मूलतः दो प्रयोजन हैं, आनंद और लोकमंगल, वे लिखते हैं। तो जो चीज़ हमने देखी आधुनिक में, वो हमने सबसे पहले किसमें जान ली, डॉक्टर नगेंद्र ने ही ये चीज़ कही है कि आनंद और लोकमंगल क्या है, दो प्रयोजन हैं। वो आगे क्या लिखते हैं देखिए, काव्य का प्रयोजन रागात्मक वृत्ति का परिष्कार करना तथा जीवन के प्रति आस्था उत्पन्न करना है, है ना। तो रागात्मक वृत्ति का क्या करना है, उसमें परिष्कार करना है, लेकिन आपका जीवन के प्रति आस्था उत्पन्न भी करनी है, ये मानते हैं डॉक्टर नगेंद्र। आगे देखिए शुक्ल के अनुसार क्या है, शुक्ल जी कहते हैं कि काव्य का अंतिम लक्ष्य जगत के मार्मिक पक्षों का प्रत्यक्षीकरण करके उनके साथ मनुष्य हृदय का सामंजस्य प्रतिस्थापन है। तो ये परिभाषा भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है काव्य प्रयोजन के संदर्भ में, कई बार इसको परीक्षा में पूछा जाता है, तो आप एक बार इसको भी याद कर लीजिएगा। तो अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए होगा तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़ सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक दे दिया जाएगा। बहुत सारी चीज़ें जो हमसे यहाँ से कुछ एक चीज़ें छूट गई होंगी वो हम अपने क्विज़ के ज़रिए वहाँ पर पूरा करते हैं, तो आप चाहें तो वहाँ पर क्विज़ के ज़रिए भी अपनी नॉलेज को चेक कर सकते हैं। तो आप डिस्क्रिप्शन से दिए गए लिंक के ऊपर क्लिक करके सीधा हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़ सकते हैं। इसके बाद देखिए आगे जो आपके काव्य प्रयोजन के संदर्भ में जो द्विवेदी हैं वो क्या कहते हैं, चाहे महावीर प्रसाद द्विवेदी हो चाहे आपके हजारी प्रसाद द्विवेदी जी हों, ये क्या मानते हैं। देखिए पहले हम महावीर प्रसाद द्विवेदी की अगर बात करें तो इन्होंने कहा है ज्ञान का विस्तार करने के लिए काव्य की रचना की जाती है, कि वही इसका लक्ष्य होता है। और दूसरा है ये आनंद अनुभूति, ठीक है, कि आनंद की अनुभूति के लिए ही काव्य रचना रची जाती है। तो दो चीजें मानी है महावीर प्रसाद द्विवेदी ने, ज्ञान का विस्तार और आनंद की अनुभूति। जबकि जो हजारी प्रसाद द्विवेदी हुए हैं, देखिए उन्होंने काव्य के प्रयोजन में क्या लिखा है, ये कहते हैं कि मैं साहित्य को मनुष्य की दृष्टि से देखने का पक्षपाती हूँ। तो बहुत बार आपने देखा होगा कि ये वाली पंक्ति परीक्षा में पूछी गई है और बड़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है ये, न सिर्फ यूजीसी नेट के लिए बल्कि अगर आप कॉलेज कैडर की तैयारियां कर रहे हैं कमीशन की, या फिर दूसरे हिंदी से रिलेटेड LT PGT की तैयारियां कर रहे हैं, तो वहाँ पर भी हजारी प्रसाद द्विवेदी, आचार्य रामचंद्र शुक्ल को बहुत ज़्यादा फोकस किया जाता है, तो आप इनको ज़रूर याद रखिएगा। तो देखिए मैं साहित्य को मनुष्य की दृष्टि से देखने का पक्षपाती हूँ। साहित्य जो मनुष्य मात्र की मंगल भावना से लिखा गया हो और जीवन के प्रति एक सुप्रतिष्ठित दृष्टि पर आधारित हो। तो देखिए लोकमंगल की साधनावस्था ये किसने कहा था, ये कहा था शुक्ल जी ने, ठीक है। लेकिन यहाँ पर इन्होंने भी वही बात कही है कि साहित्य में क्या है, मंगल का विधान इसमें रहता ही रहता है, मंगल भावना से लिखा गया होता है, ठीक है। तो ये मानते हैं आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी। आगे अब हम देख लेते हैं, इसके बाद देखिए काव्य प्रयोजन हिंदी विद्वानों के अनुसार जो मैथिली शरण गुप्त था। तो दोस्तों ये मैंने यहाँ पर अलग से इसलिए रखा है क्योंकि इससे पहले जब हम एक लेक्चर हमने तैयार किया था वो चलते चलते और थोड़ा फास्ट हमने उसको किया था, हालांकि एक ही लेक्चर में हमने लगभग सारी चीज़ें समाहित कर ली थी उसमें, काव्य हेतु, काव्य प्रयोजन और काव्य लक्षण। तो यहाँ पर वहाँ पर हमसे गलती से ये वाली जो पंक्ति है वो शायद महावीर प्रसाद द्विवेदी की बताई थी हमने या किसी और की बताई थी, तो इसलिए मैंने यहाँ पर इसको रख दिया है। तो उसके लिए मैं क्षमा चाहूँगा सबसे पहले आपसे कि वो गलती से हो गया था। यहाँ पर मैथिली शरण गुप्त ने ये चीज़ कही थी कि केवल मनोरंजन न कवि का कर्म होना चाहिए, उसमें उचित उपदेश का भी मर्म होना चाहिए। ठीक है, तो ये देखिए बहुत ही सटीक एक तरीके से उन्होंने परिभाषा दी है मैथिली शरण गुप्त जी ने। ये क्या कहते हैं कि जो कवि है उसका कर्म सिर्फ लोगों का मनोरंजन करना ही नहीं होना चाहिए, आपकी कविता में क्या होना चाहिए, उचित उपदेश भी होना चाहिए कि उससे समाज का कुछ भला हो। वही क्या है आपका काव्य का प्रमुख उद्देश्य माना जाता है। तो ये थे जो आपके हिंदी के प्रमुख विद्वान थे, उन्होंने काव्य प्रयोजन के संदर्भ में कौन कौन सी चीज़ें कही हैं। इसके अलावा आप देखेंगे कि नंद दुलारे वाजपेयी जी ने भी कहा है, डॉक्टर नगेंद्र ने भी कहा है, दिनकर सरीखे विद्वानों ने बड़ी सारी चीज़ें आपके इस संदर्भ में कही हुई हैं। तो आप एक बार जो भी आपके पास पुस्तकें हैं उन पे ज़रूर देख लीजिएगा कि काव्य प्रयोजन के संदर्भ में कौन सा विद्वान कौन सी चीज़ कहता है, ये चीज़ आप ज़रूर देख लीजिएगा। जो महत्वपूर्ण था वो मैंने आपको रख दिया है यहाँ पर। चलिए अब हम देख लेते हैं जो काव्य प्रयोजन के संदर्भ में पाश्चात्य चिंतक थे वो क्या कहते हैं। तो देखिए पाश्चात्य चिंतकों को सिर्फ तीन वर्गों में बांटा गया है आपके, कि इन्होंने तीन श्रेणियां में विभाजित किया है इनको। तो सबसे पहले आती है इसमें पहली जो श्रेणी आती है लोकमंगलवादी, या इनको कहते हैं आपके उपयोगितावादी, है ना। तो उपयोगितावादी क्या मानते हैं, ये मानते हैं कि कला क्या है, जीवन के लिए है। ठीक है, तो ये आपने याद रखना है कि लोकमंगलवादी या उपयोगितावादी जो कवि हुए हैं पाश्चात्य जो, वो क्या कहते हैं, जो कला है वो किसके लिए है, जीवन के लिए है। तो इसमें नाम आता है देखिए प्लेटो, रस्किन और टॉलस्टॉय का। ठीक है, तो ये नाम प्रमुख नाम है, है ना। इन सभी ने क्या कहा है कि जो काव्य के प्रयोजन पर अपने अपने विचार इन्होंने प्रकट किए हैं, और प्लेटो ने काव्य का जो चरम लक्ष्य किसको माना है, ये लोकमंगल को ही माना है। तो इसलिए इनको क्या मानते हैं कि ये लोकमंगलवादी हैं। ठीक है, और जो हम देखते हैं कि जो प्लेटो हुए हैं, है ना, आगे उन्होंने क्या किया, होमर जैसे जो महान काव्य सृजक की भी आलोचना कर कर दी थी। और उनका काव्य प्रयोजन क्या है, देखिए आंतरिक उदात्त भाव और सौंदर्य के उद्घाटित करना, सौंदर्य को उद्घाटित करना और लोक व्यवस्था और न्याय संगतता का जो परिपालन करना, जगत के सत्य रूप को ही अभिव्यक्त करना माना जाता है। ठीक है, तो ये चीज़ है आपके जो लोकमंगलवादी इस चीज़ को मानते हैं। ठीक है, तो इसलिए कहा है कि कला क्या है, जीवन के लिए ही है। प्रमुख जो तीन इसमें नाम आते हैं, प्लेटो, रस्किन और टॉलस्टॉय। तो होमर की हमने यहाँ पर बात की, होमर किसके अंतर्गत आते हैं, देखिए ये हम आगे देखेंगे इसको कि आपके जो आनंदवादी हैं, दूसरे नंबर पर देखिए, कला के लिए कला। तो देखिए ऊपर है जीवन के लिए, कला जीवन के लिए है, लेकिन नीचे कला क्या कहते हैं कि ये कला के लिए ही है, आनंद के लिए है। तो ये आनंदवादी आपके दूसरी श्रेणी में आते हैं। तो यहाँ से प्रश्न इस तरीके से पूछा जा सकता है कि कौन कलावादी है, कौन आपका सॉरी लोकमंगलवादी है, कौन आनंदवादी है, या कलावादी आप उसको कह सकते हैं। ठीक है, तो इसमें देखिए होमर है सबसे पहला नाम, उसके बाद लोंजाइनस, फिर शिलर, ऑस्कर वाइल्ड, डो ब्रेडले, ठीक है, डोनी सॉरी डॉक्टर ब्रैडले। तो ये नाम क्या हैं, ये आपके आनंदवादी में आते हैं। तो आनंदवादी आलोचकों ने किसको माना है काव्य का प्रयोजन? देखिए आनंदवाद को मान्यता इन्होंने दी है। ठीक है, इनका मत यह है कि जो कला है उसमें नैतिकता का विरोध नहीं है, किंतु नैतिकता के लिए प्रासंगिक नहीं है, है ना। कला का जो एकमात्र प्रयोजन इन्होंने किस चीज़ को माना है, पाठक को आनंद प्रदान करना और उसको उत्साहित, उसमें एक्साइटमेंट जगाना, ये मानते हैं कि ये कला का काम होता है। तो इसीलिए इन्होंने कहा है कि कला क्या है, वो कला के लिए ही है। तीसरा जो वर्ग आता है इसमें देखिए ये समन्वयवादी होता है या मध्यवर्गीय, हम इसको मध्यमार्गी कवि इनको कहते हैं। ठीक है, तो इन्होंने क्या माना है कि काव्य क्या है, जीवन और आनंद, ये दोनों चीज़ों के लिए ही है। ठीक है, तो इसमें एक तरीके से इन्होंने तारतम्य बिठाने की कोशिश की है, समन्वय बिठाने की कोशिश की है, इसीलिए इनको क्या कहा जाता है कि समन्ववाद, समन्वयवादी या मध्यवर्गी श्रेणी में आते हैं। तो देखिए ये क्या कहते हैं, काव्य जीवन और आनंद दोनों के लिए है। इसमें जो प्रमुख नाम है अरस्तु का है, हॉरेस का है, ड्राइडन है और Coleridge, Wordsworth, Matthew Arnold, I Richard सरीखे विद्वान इसमें आते हैं। तो अलग अलग विद्वानों ने अलग अलग तरीके से काव्य का प्रयोजन माना है। कुछ एक यश को मानते हैं, कुछ एक कीर्ति को मानते हैं, कुछ एक आनंद को मानते हैं, ठीक है, कुछ जो है लोकमंगल के लिए मानते हैं, है ना। तो ये अलग अलग विद्वानों ने अलग अलग तरीके से इसको व्याख्यायित करने की कोशिश की है। तो अगर हम इस प्रश्न पर विचार करें कि आपके जो काव्य प्रयोजन है उसमें सबसे सटीक किसने माना है, तो आपका जो हिंदी के आचार्य हुए हैं देखिए वो सबसे ज़्यादा सही बैठता है कि उन्होंने आपके जो दो तरीके से देखिए लोकमंगल और किस चीज़ की साधन उसके लिए इन्होंने इस चीज़ को लिखा है, है ना। तो वो आपको बता दिया है मैंने कि हिंदी आचार्य जो हिंदी के विद्वान हुए हैं उन्होंने इस चीज़ को अच्छे से माना है। ठीक है, काव्य का प्रयोजन। तो ये थे अलग अलग जो तीन वर्ग के लोग, है ना, चाहे संस्कृत के आचार्य हुए हैं, बाद में आपके हिंदी के और फिर अंग्रेजी के या पाश्चात्य जो विचारक हैं उन्होंने अपने अपने मत रखे हुए हैं। तो इसमें अगर मुझसे कुछ एक गलतियां हो गई हों या कहीं पर आपको समझ कोई चीज़ नहीं आई हो तो आप मुझे वो भी कमेंट सेक्शन में जाकर बेझिझक कह सकते हैं। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया, जय हिंद।